मेरबान कदरदान है कोई माई का लाल जो अपने बाजू की ताकत आजमाना चाहता है अरे है कोई जवान जो इस स्कॉलास से ठक्राने की हिम्मत रखता है अरे है कोई जवान मेरबान कदरदान जो इस पहलवान को हराएगा वो बीस हजार रुपया कमाएगा अरे है कोई मैं लड़ूंगा हाँ मैं लड़ूंगा तुम लड़ेगा मैं लड़ूंगा इस मिट्टी के लाल से ठीक है आ अंदर आ आ आजा कबड़े वदल के आना इसके पैंतिस में लेके ये लीजिए आए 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 कर दो अ हम आणग Ci अए बढक हम उजा एं एं एंए आंआए एंए आप एंए genetic ऑम एंए कि झाल भ हो! कि झाल भूज स आपने आच से देखो देखो नाइट नाइट इदर आओ आओ सिस्टर आओ जितने के 20 हारने के 40 मिलेंगे मेरा पहलवान नहीं आरना चाहिए मेरी इजन्द का सवाल है मैं हारने के 40 हार दूँगा 30-40 हार रुपए इतने पैसे कहां से आएंगे गुरू क्या ठीक है पैसे इसको देदेना एमेन तुम कैसा बात करता है पूरे 40 हां गिन ले अब अगला राउंड पानी में होगा हिस्कार एंगे अगलोन जुक्राइए आए हिस्कार!! आए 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 इस्कार ने सबहा है आपके पती ने तो पैसे बिजवा दिये हैं. क्यों लिए आपने पैसे? आपके अस्पतार में मेरा भाई मिठिया मेरे पती का. सुधा, ये कैसा बात करता है मैं तुम? पैसा तुमने दिया आजाए ने दिया, एकिछ बात है न? नहीं Mr. David, बहुत फर्क है. क्या? इधर आओ man, क्या हुआ है? तुम husband and wife में क्या tension चलता और किस बात का जगड़ा है? अरे Ajay तो कितना अच्छा चोक रहा है. तुमको तो अपना तकदीर पे नास करना मंगता. लोग अपनों के काम नहीं आता. और Ajay तो दूसरों का वास्ते अपना जान देता है. Mr. David, वो जान देता नहीं, जान लेता है. मेरे भाई की इलाज के लिए उसने जो पैसा ट्रिपोसिट किया है. नजाने किस का खुन बहा के लाए है वो? हाँ, खुन तो जरूर बहा है. तुम जानना मंगता है न, कि किस का खुन बहा है? हम, हम बताएगा तुमको. बताएगा कि किस का खुन बहा है. चलाँ. अटो में, देखो, अपना अंकी से देखो, कि किस का खुन बहाता है? अगएगा किस का खुन बहा है, कि 3 dealing hip, अजना अजना मंगता है तुमको बहा है से हाँ, आँ अपना प्त, वे तुमको。 एक, दो, ती, चार, पाट, जे, साट, हाट, नौ, तुर, जित गया, आपने रचार, बैया लिया वितालिय आहसान, क्या समझते हो तुम चन्खत्रे खून के बहाने से तुम्हारे सारे गुनाहों के दाग दुफल जाएंगे आजे, आजे, आज तक कभी किसी ने, मेरे सर पर प्यार से हाथ नहीं फेरा, मेरे सख्मों को देखकर, कभी किसी ने हमदर्दी नहीं जताई हम है, हम है ना बिटा, कभी को फिकर करता, लेकिन एक बात तुम हमको बता, यह अचानक सुधा तुम से, इतना नफरत कभी को करने को लगा एक खुनी, नफरत के ही लाइक होता है तुम खुनी? नो, तुम खुनी नहीं हो सकता, हमारा दिल बोलता है यह तुमारा दिल बोलता है, मिसस्स डेविट, क्योंके तुम्हारे पास दिल है लेकिन जिन लोगों ने मुझे चनम देकर, खचरे के टब्बे में भैक दिया, उनके पास दिल नहीं था अन्ना, जिसने मुझे पाला, पुसा, दिल उसके पास भी नहीं था बहला, बुरा, सही, घलत, इन शब्लोकर तो माबाप बताते हैं न मिसस्स डेविट, या पर स्कूल मास्टर लेकिन मेरा तो स्कूल भी अन्ना, सबक भी अन्ना, और मास्टर भी अन्ना नजाने कितने खूल, कितने गुना करवाएं उसने इन हादों से और तो और सुधा के पहले पती की मौत का कारण भी मही हूँ मैं आपके साथ नहीं जाओंगी भावी कैसी बाते कर रहे हैं तू, आज करवाच ओथ है आज के दिन तो हर और अपने पती के लंबी उमर के लिए वरत रखती है और तूने वरत नहीं रखा आपके सवाल का मेरे पास कोई जवाब नहीं भावी लगता है आजय से कोई तेरी खटपट हो गई लेकिन पगली नाराज़की का मतलब यह नहीं कि तो अपने संसकारों को भूल जाए सच पूछ, तो मेरा वरत्ती आजय के दम से है अकर वो तेरे भाईया की सिंदगी नहीं बचाता तो शायद तेरे भावी के शरीर पर सुहाग का जोड़ा नहीं होता तुझे तो गर्व होना चाहिए कि तुझे पती नहीं देवता मिला है देवता अरे यह इस बात हम इस छोकरी को दिन राज समझाता है कि इसका आदमी ग्रेट है नसीब वाले को ऐसा आदमी मिलता है कमान बेबी अब तुम तियार हो जाओ तुम जाओ प्लीज मेरे साथ जबर्दा सिमत कीजी प्लीज यह तुझे क्या हो गया है सुधा मैंने कहा न भावी मैं आपके साथ नहीं आऊंगी लेकिन क्यूँ यह मेरा जाती मामला है यह तुमको क्या हो गया है सुधा ऐसा ऐसा बात करता है क्या अपना भावी से और क्या गलत बात बोला वो तुमारा धरम में तो पती को भगवान मानता है और आज भगवान, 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 जिसे आप लोग अपनी पल को पे सजाये बैठे हो, वो मेरी पूजा तो क्या किसी के नवरत के खाबिल भी नहीं है, खिलवार हुआ है मेरे साथ, खिलवार, चुटकी भर सिंदूर की जगा पाप के अंगारे, और मंगल सुत्र की ज जूट है यही सच है भावी, ना जाने कितने लोगों के कुछ से हाथ रंगे है उसके, और तो और भावी, रवी का भी खुछ उन से ने किया सदा, हम तुम्हारा तकलिफ को समझता, क्योंकि हम भी ऐसा पेंट से गुसरा, तुमको क्या लगता हम रात दिन ये डेविद, डेविद का को करता है क्योंकि आज हमको हमारा गलती मालूम पड़ता, कि हमारा डेविद का खुल का जिम्मेदार हम है हम हम उसको बहुत प्यार करता था, शादी का बात, जब हमको मालूम पड़ा के हमारा डेविद एक क्रिमिनल था, वो जेल जा चुका था, बस हमारा प्यार नफरत में बदल गया, उसने हमको बहुत समझाया कि देखो हम ये रासा छोड़ दिया, अब हम क्राइम नहीं करता है लेकिन हम उसके बाद का भरसा इच नहीं किया, ऐसे इच बिलकुल ऐसे इच नफरत करता था हम उससे, जैसा आज तुमा जैसे करता है, लेकिन उसका अंजाम क्या हुआ मालूम, हमारा डेविद ने सिउसाइड कर लिया, आत्मात्या कर लिया हमारा डेविद ने, खाले हमक चोड़ दिया है, तब जाके हमको अकल आया, खेक अदम्या ख़त दुनिया से लड़ सकता है, मगर एक आउरत का नफरत का आगे हार जाता है, नो बेबी नो, तुम हमारा माफिक गल्टी मत करना, आज आजए एको, तुम्हारा प्यार तुम्हारा सारे का जरूरत है, अगर त उसको ठुकरा दिया, तो उसका जिंदकी तो बरबाद होई जाएगा, लेकिद तुम्हारा लाइफ मेरी कुछ नहीं बचेंगा, मान जाओ सुधा, अपना पती का वास्ते ना सही, वो इस मोटर मेकानिक का लंबा लाइफ का वास्ते दुआ करो, जो तुम्हारा होने वाले बच्छे का बच्चे का बाप है